तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत हमारे RJ new apps YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, आज के इस video में आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आपके फ़ोन में कोई ऐसे एप्लीकेशन install है जो कि आपको मिल नहीं रहा है, मतलब आपने देखा है कि app तो install हुआ है आपके फ़ोन में बट आपको वो फ़ोन पे कहीं पर भी दिख नहीं रहा है, तो आप उसको कैसे देख सकते हो और उसको अगर आप डिलीट करना चाहो तो कैसे डिलीट कर सकते हो, वो भी आज के इस video में बताने वाला हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, video स्टार्ट करते हैं और ले चलता हूँ अपने फ़ोन के स्क्रीन पर, वहाँ पर आप लोगों को अच्छे तरीके से समझा देता हूँ।
सो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों ने app install किया अपने फ़ोन में बट वो आपको स्क्रीन पर नहीं दिख रहा है तो आप ये प्रॉब्लम कैसे सॉल्व कर सकते हो वो बताने वाला हूँ। तो इसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको अपना फ़ोन जो है कि दोबारा से, अ, मतलब रीस्टार्ट करना है। आपको जो कि अपना फ़ोन एक बार स्विच ऑफ करना है, फिर आपको दोबारा ऑन करना है और इससे जो कि आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। और अगर आपकी प्रॉब्लम फिर भी नहीं सॉल्व होती है तो आपको यहाँ पर जो आपके फ़ोन में सर्च करने का ऑप्शन होता है, यहाँ पर आपको जो कि अपना एप्लीकेशन सर्च करके देख लेना है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर जो भी एप्लीकेशन आपको नहीं मिल रहा हो वो आप यहाँ पर सर्च कीजिए कुछ इस तरीके से, और आपको देखना है कि आपका यहाँ पर है या फिर नहीं है। तो अभी मेरा तो है यहाँ पर एप्लीकेशन, तो आपको यहाँ पर इस तरीके से चेक कर लेना है। और उसके बाद अब आपको क्या करना है, अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना है और यहाँ पर जाने के बाद एप्लीकेशन एंड परमिशंस के अंदर आपको आना है और फिर आपको आ जाना है app मैनेजर में। जैसे आप app मैनेजर में आते हो और उसके बाद फिर आपके फ़ोन में जितने भी एप्लीकेशंस होंगे वो सारे आपके यहाँ पर देखने के लिए आपको मिल जाते हैं, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आने के बाद आपको वो एप्लीकेशन देखना है जो कि आपको स्क्रीन पर नहीं दिख रहा है, वो आपको यहाँ पर दिख रहा है या फिर नहीं दिख रहा है। अगर यहाँ पर भी नहीं दिख रहा है तो फिर आपका जो कि install नहीं हुआ होगा, या फिर आप यहाँ पर थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर आप देख सकते हो लिखा हुआ है शो सिस्टम, तो यहाँ पर इसके ऊपर जब क्लिक करोगे तो जितने सिस्टम के एप्लीकेशन होंगे वो दिखेंगे। और उसके बाद यहाँ पर रीसेट app परफॉर्मेंस जो वाला ये जो ऑप्शन मिलता है आप यहाँ पे देख सकते हो, इसके ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद फिर आपके जितने भी एप्लीकेशंस होंगे वो सारे के सारे आपकी जो भी परमिशन वगैरह ली थी वो सब, अ, दोबारा से स्टार्ट होंगे। मान लो जैसे कि अगर आप व्हाट्सएप के अंदर जो भी, अ, मतलब वीडियो कॉल वगैरह करते हो, जैसे ऐप को install करते थे आप, तो वहाँ पर जब भी आप, अ, वीडियो कॉल करने के लिए जाते थे या फिर, अ, किसी को वॉइस मैसेज भेजने के लिए, तो जब आप वॉइस मैसेज के ऊपर क्लिक करते थे उस पर माइक के ऊपर, तो वहाँ पर आपसे परमिशन मांगता था। तो इसी तरीके से, अ, जितने भी एप्लीकेशंस होंगे उनसे सबसे परमिशन मांगेगा, उनको जो कि एक बार क्लोज कर देगा ये अच्छे तरीके से। और उसके बाद जब आप जिस एप्लीकेशन को ओपन करोगे वो उसको जो है कि परमिशन वगैरह दिलवाएगा, उसको बाद में ओपन करेगा। तो इस वजह से जितने भी एप्लीकेशन आपके फ़ोन में बेकार, अ, वाले एप्लीकेशन पड़े होंगे वो सारे बंद हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद जितने आपके अच्छे अच्छे होंगे जो, अ, काम कर रहे हैं आपके फ़ोन में वो सारे यहाँ पर रह के, अ, रह जाएंगे। और अगर आपके फ़ोन में यहाँ पर कुछ इस तरीके से, अ, जो, अ, क्लीन अप एप्लीकेशन अगर देते हैं प्री इंस्टॉलेड आपके डिवाइस में, तो आपको यहाँ पर आना है और यहाँ पर आने के बाद स्पेस क्लीन अप के अंदर आ जाना है। यहाँ पर आने के बाद ये जो जंक फाइल वाला ऑप्शन होता है इसको आपको क्लीन कर लेना है, ठीक है। आप इसको क्लीन कर लेना और उसके बाद फिर अब आपको क्या करना वो समझिए। अब आप जैसे इतना कुछ कर लेते हो उसके बाद आपको प्ले स्टोर में आना है और यहाँ पर वो एप्लीकेशन सर्च करके देखना है। जैसे अभी यहाँ पर मैं इसको सर्च करके देखता हूँ तो यहाँ पर मेरा दिखा रहा है ओपन करने का, यानी कि ये एप्लीकेशन मेरे फ़ोन में install है, ठीक है। अगर आपको यहाँ पे डाउनलोड का दिखाता है तो आपको डाउनलोड करना पड़ेगा, ठीक है। और उसके बाद अब आपको क्या करना है वो भी समझ लीजिए।
उसके बाद आपको फिर से अपने फ़ोन की सेटिंग में आना है। यहाँ पर आने के बाद फिर आपको आ जाना है एप्ली यहाँ पर ये जो फिंगरप्रिंट फेस एंड पासवर्ड वाला है, इसके अंदर आपको आना है। फिर प्राइवेसी एंड ऐप इंक्रिप्शन के अंदर आ जाना है और उसके बाद आपको हाइड ऐप के अंदर आ जाना है। और यहाँ पर आपको देखना है कि कोई एप्लीकेशन पे जो कि मतलब इनेबल तो नहीं है यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि जो एप्लीकेशन यहाँ पर ऑन रहेगा वो एप्लीकेशन आपका जो कि हाइड हो जाएगा स्क्रीन से, ठीक है, तो वो आपको स्क्रीन पर नहीं दिखेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हिडन जीरो ऐप से दिखा रहा है। अगर कोई यहाँ पर हाइड रहेगा तो यहाँ पर लिख के आ जाएगा, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर हिडन वन ऐप्स, ठीक है। तो इस तरीके से आप चेक कर लेना कोई कोई आपके फ़ोन में एप्लीकेशन हाइड तो नहीं है। सो फ्रेंड्स, आज के इस video में इतना ही। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आपको वीडियो कैसा लगा है प्लीज़ comment करके ज़रूर बताना।